नमस्कार व्यूअर्स, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं आपका प्रोग्राम Coffee Par Kurukshetra. मैं हूं सौरभ शर्मा, रोज के तरीके से आपके साथ। वो प्रोग्राम जब बातें करते हैं खुल्लम खुल्ला, वो आपको बताते हैं जो कोई और आपको बताता नहीं और हम आपसे कुछ छुपाते नहीं है। अब आरएसएस की तीन दिनों का मंथन चल रहा था केरल के अंदर, वो बैठक खत्म हो गई और उसके बाद जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो उसमें सीधा सवाल पूछा गया कि देश में जातिगत जनगणना हो या ना, इस पर आरएसएस की क्या राय है। तो आरएसएस ने जो अपनी राय व्यक्त की है वो आज की सबसे बड़ी खबरों में से एक है, हेडलाइन है आज की। खबर क्या है, क्या बोला आरएसएस ने? आरएसएस ने कहा कि अगर कोई पिछड़ी जाति है और उसके बारे में मालूमात जरूरी है ताकि उस तक सरकार अपनी योजनाएं पहुंचा सके, उसको गरीबी से बाहर ला सके, तो हम जातिगत जनगणना का स्वागत करते हैं, लेकिन इसका इस्तेमाल पॉलिटिक्स के लिए नहीं होना चाहिए। अब इसको अपने अलग अलग तरीके से एनालाइज किया लोगों ने। एक बात तो सब लोग ने कहा समान, इतना तो मान ही सकते हैं कि आरएसएस को जातिगत जनगणना से कोई ऐतराज नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आरएसएस का ये कह देना क्या मोदी सरकार के लिए एक नॉड है, मोदी सरकार के लिए एक इशारा भी है कि जातिगत जनगणना कराइए? वो मांग जो पूरा विपक्ष कर रहा है, वो मांग जो Rahul Gandhi चुनाव भर में उठाते रहे, आज भी वो उसी बात पर कायम है। उनके लिए देश का सबसे बड़ा मुद्दा अगर कोई है तो जाति जनगणना है, जिसे वो कहते हैं मैं देश का एक्सरे करना चाहता हूं। तो क्या मोदी सरकार को अब वाकई देश में जातिगत जनगणना करानी पड़ेगी? भारतीय जनता पार्टी इसके लिए क्या तैयार है? इस पर हम लोग आज बात करेंगे। मैं आपको मेहमानों से मिलवाता हूं, बहुत सीनियर मेहमान है हमारे बीच आज उदय महुरकर साहब, बहुत सीनियर जर्नलिस्ट हैं। उदय जी, बहुत स्वागत सर आपका, स्टूडियो में आए हमारे। bjp पर, आरएसएस पर दशकों दशकों का काम है। प्रदीप सिंह जी को आप रोज सुनते हैं, देखते हैं। प्रदीप सर बहुत स्वागत है आपका। और हमारे पॉलिटिकल एडिटर देवेंद्र पराशर जी भी हमारे साथ हैं। देवेंद्र आपका भी स्वागत है। सर एक शेर कह देता हूं शुरुआत में ही, और इस पर बैठता है फिट। देवेंद्र जी बताइएगा दम हो तो ठीक है, <laughs> कि लोग हर मोड़ पे रुक रुक के संभलते क्यों हैं? लोग हर मोड़ पे रुक रुक के संभलते क्यों हैं? इतना डरते हैं तो घर से निकलते क्यों हैं?
बहुत।
किस बात का डर है जातिगत जनगणना का? हाँ ना, हाँ ना। अच्छा ना तो मैंने सुनी नहीं bjp के मुंह से कभी कि हम नहीं कराएंगे, लेकिन हाँ भी नहीं सुनी। अब जब आरएसएस ने कह दिया कि हमें ऐतराज नहीं है सर, तो हाँ मान ले फिर आप bjp की भी जातिगत जनगणना पर।
देखिए, मैं ऐसा मानता हूँ फ्यूचर सिनेरियो को ध्यान में रखते हुए जातिगत मतगणना कराई करवाएगी bjp, लेकिन साथ में मुसलमान और क्रिश्चियनों का भी करवाएगी। उनके अंदर भी कास्ट सिस्टम है और उसकी भी होनी चाहिए।
ओके,
देखिए, मुसलमानों के अंदर हर एक जाति करीब करीब जो बीस परसेंट अशरफ है उनको छोड़ दो तो हर एक हर एक को अपनी जाति मालूम है।
ये अभी किया ना मेरे खबर खबर कहां मैंने पढ़ी है, हेमंत विश्व शर्मा करवा रहे हैं।
तो जाति जातिगत गणना होती है तो आगे बात ये बनेगी, जिसके लिए Rahul Gandhi जी को तैयार रहना पड़ेगा कि जातिगत मतगणना क्रिश्चियनों को और मुसलमान मुसलमानों को भी कवर करेगी।
उससे क्या होगा सर?
नहीं, उससे उनके भी मालूम पड़ेगा कौन कितना बैकवर्ड है।
हम्म
उनके अंदर भी जो, जो लागू पड़ रहा है हिंदुओं को, वो उनको भी लागू पड़ रहा है काफी हद तक।
नहीं, इससे bjp का क्या फायदा है, मतलब मैं ये समझना चाह रहा हूं।
bjp में फायदा नहीं है, फिर एक एक संतुलन बनता है ना,
अच्छा,
एक संतुलन बनता है। देखिए, Rahul Gandhi जो बात कर रहे हैं वो तो बिल्कुल ही हमारे समझ से बाहर है। वो तो ये कहते हैं कि भाई एयर होस्टेस है तो कितनी कितनी एयर होस्टेस बैकवर्ड क्लास की है, कितनी दलित की है, ये तो ये कोई, कोई तरीका नहीं है।
कितनी मिस इंडिया है।
इससे अच्छा था जो जो जवाब चंद्रबाबू नायडू ने दिया है, कुछ भी बोले बिगर, कि स्किल्ड लोगों की हम गणना करवाएंगे, कितने स्किल्ड हैं और कितने नहीं है, वो हमारी सोच होनी चाहिए। आप समझे? आजादी के 80 साल के बाद, करीब करीब 80 साल के बाद में हमारी सोच क्या होनी चाहिए। दूसरा कि हम जातिवाद से बाहर नहीं आए हैं, तो congress का जो डिमांड है वो बिल्कुल पॉलिटिकल है, पूरी जिसको बोलते हैं विभाजनकारी सोच से प्रभावित है।
तो संघ क्यों मान गया सर, आरएसएस क्यों मान गई? एक मंदिर एक शमशान एक कुएं की बात करने वाली आरएसएस कैसे तैयार होगी जातिगत जनगणना पर?
नहीं नहीं, ऐसा है कि देखिए, अभी जिस तरीके से इन्होंने जो दुरुपयोग किया इसका इलेक्शन के अंदर, ये कहा कि अभी कॉन्स्टिट्यूशन bjp चेंज करने वाली है और आपका रिजर्वेशन वापस ले लेगी, उसकी असर दिखी ना हमें। भाई, आरएसएस का काम पूरे समाज को एक करने का है। समाज मतलब कौन? हिंदू समाज और पेट्रियोटिक एलिमेंट्स, जो राष्ट्रवादी सोच वाले लोग हैं, भले वो मुसलमान में हो क्रिश्चियन में हो, उनको भी साथ में लाना है। congress का जो उपयोग, congress का पूरा जो सोच है वो पूरा विभाजनकारी सोच से प्रभावित है, उनकी पूरी स्ट्रेटेजी।
सर इसको कुछ लोग इस तरीके से भी एनालाइज करते हैं कि गणना कराओ बताओ मत, भाई डेटा आप करा आ, आपके पास आ जाएगा, सरकार अपने पास रखे उसका इस्तेमाल करे योजनाओं के लिए, लेकिन उसको शेयर करने की कोई जरूरत नहीं है।
ये ये भी कोई ग, ग, मैं तो इसमें कोई इसमें कोई गलत नहीं मानता मैं। नहीं, शेयर करना का मतलब ही पॉलिटिकल है।
हाँ,
देखिए, मेरी बात सुनिए, bjp के नेताओं को मैं सालों साल से जानता हूं, आरएसएस के नेताओं को सालों साल से जानता हूं, कोई भी ऐसा एक भी व्यक्ति नहीं उसमें जो ये सोचता हो कि पिछड़ा ऊपर ना आए। राष्ट्र राष्ट्रवाद का मतलब ये है कि सबके लिए समान अपॉर्चुनिटीज हो, आप समझे कि नहीं? लेकिन जब उसका पूरा उपयोग दुरुपयोग हो रहा हो एक पॉलिटिकल सोच से, तो उसके सामने तो लड़ना पड़ेगा हमें।
तो मतलब सर आज की पॉलिटिकल कंपल्शन को आरएसएस ने भी पहचाना है और अब इस ये कराना ही पड़ेगा, यही संदेश है कि जाति जनगणना पर आपको आगे हामी भरनी ही पड़ेगी।
नहीं, पहले सवाल ये है कि ये शुरू कैसे हुआ, क्यों हुआ, किसने कराया। 1901 में पहली जाति की गणना हुई, अंग्रेजों का शासन था। अंग्रेज भारतीय समाज को हिंदू समाज को बांटना चाहते थे। उनको लगा कि इससे बढ़िया टूल कोई नहीं है।
कि इस देश के समाज को, खासतौर से जो सनातन धर्म के मानने वाले हैं, उनको बांटना है तो जाति को लाओ। ये उस समय का फॉर्मूला है जो आज तक congress जिसका इस्तेमाल करती रहती है। congress और जो सेकुलर पार्टियां अपने को सेकुलर कहती हैं, जो पार्टियां अपने को सेकुलर कहती हैं, वो सब इसका इस्तेमाल करती हैं। जब वो जाति के आधार पर विभाजन करते हैं तो कहते हैं ये जो है सोशल जस्टिस है,
इमेंसिपेशन
और जब आप धर्म की बात करते हैं तो कहते हैं कम्युनलिज्म है। मतलब धर्म के आधार पर अगर आप बात करेंगे तो आप सांप्रदायिक हैं, जाति के आधार पर बात करेंगे तो आप सामाजिक न्याय की बात कर रहे हैं। इस राजनीति को समझने की जरूरत है, इसके संदर्भ में जाति की गणना को समझने की जरूरत है। तो इस चुनाव में 2024 के चुनाव में विपक्ष ने क्या किया
है। सर एक सेकंड, बट लेकिन लेकिन जाति और कास्ट इनजस्टिस, ये तो फैक्ट, हकीकत भी है ना हमारी। ऐसा तो नहीं है कि कास्ट इनजस्टिस नहीं होता देश में, या नहीं हुआ।
तो उससे गणना से खत्म हो जाएगा क्या वो? भाई जो इनजस्टिस है वो समाज का अंग है, वो सरकार का नहीं है। सरकार कानून बना सकती है, छुआछूत के विरोध में कानून बना है,
हम्म
S C S T act बना हुआ है, तो सरकार जो कर सकती है वो तो संविधान में 1950 में ही आ गया था।
नहीं, अब संघ ने ही कहा ना कि आपको अगर डेटा इसलिए चाहिए कि ये जाति बहुत पिछड़ी हुई है तो ठीक है, हमें समझ में आता है।
ये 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 मेरी नजर में ये पराजयवादी मानसिकता है। 2024 के चुनाव में जो हुआ कि आरक्षण खत्म कर देंगे, आप उसकी काट नहीं खोज पाए कि ये मतलब आप देखिए, झूठ जीत गया, सच हार गया।
बिल्कुल।
और आप कह रहे हैं कि अब अब चूंकि झूठ जीत गया है तो झूठ को चलने दो। जाति की गणना करा के आपको मिलेगा क्या? जिसकी गणना आपको करानी है, धर्म के आधार पर गणना होती है, हिंदू कितने हैं, मुसलमान कितने हैं, सिख कितने हैं, बौद्ध कितने हैं, जैन कितने हैं, ईसाई कितने हैं, दलित कितने हैं, आदिवासी कितने हैं।
हम्म
अब कौन बचता है?
अच्छा, मुझे आप दलितों की संख्या गणना क्यों कराते हैं?
क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में उनके लिए रिजर्वेशन की व्यवस्था की थी आपने।
ओबीसी के लिए भी रिजर्वेशन है,
ओबीसी के लिए भी रिजर्वेशन कब हुआ है? वो 1990 में हुआ है।
जब भी हुआ आज। हाँ ठीक है,
नहीं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जो है जाति की गणना कराना ठीक है कि गलत है, ये एक अलग प्रश्न है। आप पॉलिटिकली इस मुद्दे पर लड़ नहीं पा रहे हैं।
ओके,
जब आप इसको स्वीकार करते हैं तो इसका मतलब आपने मान लिया है कि राजनीतिक रूप से इस पर लड़ नहीं पाएंगे और कोशिश करेंगे तो हार जाएंगे, तो इसी पर चलो।
तो चलो इसी पर चल पड़ो। देवेंद्र, ये बात सही है?
वो वही कि रपट पड़े तो हर गंगे।
<laughs> अब मजबूरी है, कराना ही है।
और पहली बात तो सौरभ ये है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में अगर कोई सवाल पूछा जाए तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का सवाल ऐसा ही होगा, जवाब ऐसा ही होगा, और उसमें ऐसा नहीं है कि इस तरह की लाइन पहली बार कोई नज़र आ गई हो। गवर्नमेंट की तरफ से, गवर्नमेंट सोर्सेज की तरफ से जो जानकारी मिलती रही है ये होता रहा है, लेकिन इसमें समस्याएं बहुत सारी हैं। पहली बात तो ये है कि जैसे कास्ट सेंसस आप कराएं तो जातियों के बीच जितनी उपजातियां हैं उसके आधार, किस आधार पर वर्गीकरण होगा उनका, और वो डाटा अपने आप में इतना विशालकाय हो जाएगा कि वो एक बड़ी समस्या होगी। दूसरी चीज़ ये कि जैसे पहले की सरकार, ऐसा नहीं है कि bjp को की सरकार को इस पर दिक्कत है, congress की सरकार ने भी उस काम को नहीं किया, कर्नाटक में congress की सरकार ने कहा उस काम को किया। कोई भी इसको खोल, कोई सरकार इसको खोलना नहीं चाहेगी इस पेंडोरा बॉक्स को, लेकिन पॉलिटिकली क्योंकि congress पार्टी, Rahul Gandhi इस पर इतना एग्रेसिव जा रहे हैं कि वहाँ पर bjp को लिए, bjp के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो इसका कार्ड ढूंढे और उसकी एक झलक, उसका एक संकेत आप देख सकते हैं।
हम्म
ज़रूरी नहीं है कि वो हो जाए, लेकिन दिशा उसी तरफ है कि अगर ये करना होगा तो ठीक है। वहाँ पर bjp के द्वारा ये नैरेटिव फिर ज़रूर आगे चलाने की कोशिश की जाएगी कि मान लीजिए कि ये किया किस लिए जा रहा है, इसलिए ना कि अगर एक बार नंबर्स जब आ जाएंगे तो फिर उसके आधार पर आप रिजर्वेशन की आग फैलाएंगे।
बिल्कुल, वो तो कह रहे, Rahul Gandhi तो कह रहे हैं मैं पचास परसेंट से ज्यादा दूं दिलवाऊंगा।
हाँ, तो वहाँ पर एक दूसरी बड़ी समस्या ये आ गई कि जैसे ही ये आ जाए कि उन जातियों में भी जिस जाति विशेष को फायदा हुआ है उस रिजर्वेशन का, ऐसा है ना, जैसे अगर बिहार में अगर आप बात कर लें दलितों में, तो दलितों में वहाँ बिहार में किसको फ़ायदा हुआ?
हम्म
पासवान को फ़ायदा हुआ। राजस्थान में बात करें तो मीना को फ़ायदा हुआ। ओबीसी में बात करें तो यूपी हो या बिहार हो, यादव को फ़ायदा हुआ।
बिल्कुल।
तो बाकी जो दूसरी जातियाँ हैं उस सेक्शन की, वहाँ फिर वो पॉलिटिकली bjp के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है, वो उस नैरेटिव को अगर आगे बढ़ाया जाए तो।
हम्म
लेकिन ये सारी चीज़ें मुझे अभी तक कम से कम ये संकेत नहीं मिल रहा है क्लियर कट किसी भी लेवल पे कि हाँ इस काम को करने जा रही bjp.
आप ये कह रहे हैं कि अगर ये करवाना भी पड़े तो bjp के पास पॉलिटिकल मैन्यूवरिंग की स्पेस है, तो फिर अभी तक क्यों बचती आई bjp?
पूरा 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 उसमें ऐसा नहीं है कि उस, इसलिए कि आपको डेवलपमेंट पे अगर जाना है तो इस तरह की आग नहीं भड़कानी है देश में। जैसे अगर आप इस नैरेटिव को लेके आगे जाएंगे तो सोचिए ना कि जो नैरेटिव प्रधानमंत्री narendra modi चला रहे हैं पिछले दस सालों में, वो नैरेटिव तो गया ना फिर पीछे, फिर यही प्रदर्शन होगा, ये रिजर्वेशन वो रिजर्वेशन, इस तरह के हंगामे, ये
हम्म हम्म
नहीं, कुछ हद तक मैं आ, सिंह साहब से सहमत हूं कि bjp को जातिवाद से अपने आप को ऊपर रखना चाहिए और एकता का जो मंत्र है उसको छोड़ना नहीं चाहिए अपोजिशन के प्रभाव में आके।
सारी चीज़ें।
मैं इनसे इस बात पे सहमत हूं।
सर, एक आदमी रोज ढोल बजा रहा है कि मैं तुम्हारा आरक्षण बढ़ा दूंगा, आरक्षण बढ़ा दूंगा, क्या करेंगे आप?
यार मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनिए आप कि देखिए क्रेडिबिलिटी के इश्यूज हैं ये। bjp क्रेडिबिलिटी थोड़ी कम हुई है because of certain actions, उसके वजह से इनका ढोल बज रहा है। बाकी ये ढोल पहले से बजा रहे हैं, ये समझो आप।
सुनाई अब देने लगा।
हाँ जी, तो आपको आपको अपनी क्रेडिबिलिटी ऊपर ले जानी पड़ेगी।
ओके,
ये इश्यूज क्रेडिबिलिटी का है।
अपनी लकीर लंबी करो,
अपील और लकीर, लंबी लकीर करने का पूरा पूरा ऑप्शन है इनके पास।
लाइक
जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो पूरा सिलसिला है, जो वॉशिंग मशीन चार्ज को आ, आ, वो करता है, बढ़ावा देता है, हाँ कि भाई बाहर के लोगों को लिया, भ्रष्ट लोगों को, उनको पार्टी में आके उनके केस बंद कर दिए, ये बंद होना चाहिए।
bjp की वॉशिंग मशीन, हाँ, ओके,
फिर जो ईडी और सीपीआई सीबीआई का जो एक ज़रूरत से ज़्यादा उपयोग हो रहा है अपोजिशन के सामने, उसमें कुछ रुकावट आनी चाहिए।
आप मानते हैं इस बात को?
हाँ, ज़रूरत से ज़्यादा उपयोग तो है ही ना,
ओके,
ज़रूरत से ज़्यादा उपयोग तो है ही।
आप कह रहे हैं ये कोर्स करेक्शन bjp कर लेगी तो लोगों के दिनों में और ज्यादा जाएगी।
सवाल ही पैदा नहीं होता, मेरे मन में एक पैसे का भी शंका नहीं है।
ओके, फिर ये सब करने की जरूरत नहीं bjp को।
हाँ, जैसे जैसे कि आपने अभी हेमंत अपने इनको चंपाई सोरेन को लिया, अब जो रास्ते के जिसके विरुद्ध में आपको वर्डिक्ट मिला है, आपकी सीटें कम क्यों हुई हैं?
हम्म,
इसी मुद्दे पे हुई हैं। आपको रास्ता चेंज करना चाहिए अपना।
मधु कोड़ा
अरे कई लोग हैं ऐसे, आप समझिए इस बात को।
भ्रष्टाचार का जीता जागता नमूना जो है।
देखिए, जो पॉलिसीज, जो गवर्नेंस श्री narendra modi ने दी है, ऐसी गवर्नेंस शायद ही कोई सरकार ने भूतकाल में दी हो।
आपने narendra modi के बारे में दो किताबें लिखी हैं, आपने मतलब इतना नजदीक से उनको जाना है। जाति व्यवस्था के बारे में सोच क्या है narendra modi की?
नहीं नहीं, वो ऐसा मानते हैं कि जिन जो लोग जो लोग बैकवर्ड हैं उनको ऊपर आना चाहिए, वो सोचते हैं इस बात को, लेकिन एक जेन्युइननेस के आधार पे।
ओके, हम्म,
congress का तो पूरा ऐसा है कि भाई हिंदू बढ़ जाए और मुसलमान एक हो जाए। आज congress की हालत क्या है? आज congress को अरशद मदनी सपोर्ट करते हैं। अरशद मदनी कौन है? अरशद मदनी तालिबान को सपोर्ट करते हैं, जिसने अपना कंधार हाईजैक करवाया था। अभी फिल्म आई तो मैं उसका संदर्भ बताऊं आपको, जो हाईजैकिंग हुआ था कंधार वाले प्लेन का 2000, तो वो वो तो इन्होंने ही करवाया था, वो लोग ही थे सब, ये भी देवबंदी है, वो भी देवबंदी है।
बिल्कुल ठीक, 99,
तो अरशद मदनी आज भी ओपनली तालिबान को सपोर्ट करते हैं और congress को और समाजवादी पार्टी को यहां पे सपोर्ट करते हैं। तो congress का जो पूरा नैरेटिव क्या है? congress का नैरेटिव ये है कि हिंदू डिवाइड हो, जो भी पछड़ी के नाम पे, इसके नाम पे, और मुसलमान एक हो और हम पावर में आ जाएं।
ठीक है। ठीक, अभी जो आप इससे पहले बात कर रहे थे, हम लोग डाइग्रेस कर जाएंगे कि अगर bjp अपने कोर पर अगर चले, जो क्या है, कर, करप्शन पर नो कॉम्प्रोमाइज, राष्ट्र राष्ट्रवाद और हिंदुत्व, ठीक है,
ये कॉम्प्रोमाइज पे देख देखो, नो कॉम्प्रोमाइज है ही। आज सेंट्रल गवर्नमेंट में जो करप्शन है वो लोएस्ट इसके ऊपर लेवल पे है आज की तारीख, समझो आप।
हम्म, लेकिन अगर आप टेंटेड लोग लेते हो, आपने खुद बोला ना, उससे आपकी,
हाँ, उससे आपका आपकी पूरी प्लैंक, करप्शन की प्लैंक पूरी ब्लंट हो जाती है।
तो ये bjp अगर वो कोर्स करेक्शन करे,
कोर्स करप्शन करेगी bjp तो congress का कोई प्रपोगंडा उनके सामने चल नहीं पाएगा, ऐसा बिल्कुल, वो तो पहले से खेल रहे हैं, वो तो बिल्कुल नहीं चलेगा।
Rahul Gandhi जितना भी कह लें जाति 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 आरक्षण आरक्षण आरक्षण, नहीं चलेगा एक कार्ड। सहमत है सर इस बात से आप?
बिल्कुल सही बात है। देखिए ऐसा है कि जाति ये bjp का यूएसपी नहीं है। आप उनकी पिच पर खेलने जाएंगे तो वही होगा जो 2024 में हुआ है। आपकी जो यूएसपी है वो राष्ट्रवाद और हिंदुत्व है। उससे आप जब भी, आप इतिहास उठाकर देख लीजिए, जब भी उससे आप डिगे हैं आप नुकसान हुआ है आपका।
फिर सवाल यह है कि ये ये जाति की गणना या ये जो है ये पिछड़ों की चिंता, ये congress को कब थी? अठहत्तर साल हो गए हमको आज़ाद हुए। आप कोई एक उदाहरण बताइए कि पिछड़ों की चिंता की हो congress की सरकार ने या पार्टी ने, या उनके बारे में कोई कोई जो है प्रस्ताव पास किया या या कोई उनके बारे में कोई अपना विजन डॉक्यूमेंट जारी किया हो। हर मोड़ पर पिछड़ों के आरक्षण का विरोध करने का सबसे ज्यादा रिकॉर्ड अगर किसी का है तो congress पार्टी का है। तो जो जिस पार्टी का मूल मुद्दा नहीं है उसी पर आप कंसीड कर रहे हैं। ये उसी तरह की बात है कि अयोध्या का मुद्दा congress अपनाना चाहे और आप छोड़ दें। स्वरूपानंद सरस्वती के जरिए अयोध्या आंदोलन के दौरान congress ने कोशिश की, लेकिन लोगों को यह समझ में आता है कि मूल रूप से मुद्दा किसके साथ है, किसने उठाया, किसने संघर्ष किया, कौन यहां तक लाया।
हम्म भाजपा, आप कह रहे हैं भाजपा खामखा घबरा रही है, मैं तो यही यही मतलब समझ पा रहा हूं,
वो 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 कमजोरी झलक रही है, ये 240 की कमजोरी झलक रही है। अब आप कल्पना कीजिए, मान लीजिए कि एनडीए की 400 सीट आई होती तो क्या आपको ये बात सुनने को मिलती?
सवाल ही नहीं।
तो फिर
लेकिन अगर इस इशू से मेरी साठ सीटें कम होगी तब तो मैं सोचूंगा ना।
नहीं, इस इशू से नहीं कम हो गई।
नहीं, वो गलत बात है। मेरी बात सुनिए, देखो ऐसा है कि आपका सुरक्षा कवच क्या था? आपका सुरक्षा कवच था आपका कि भाई आप एक नो कॉम्प्रोमाइज लोग हो when it comes to national ideology, ठीक है ना, ये आपका वो था।
ideology
एक बार आपका सुरक्षा कवच उतरता है, उसके दो ही कारण है जो फिर से मैं रिपीट करूंगा। एक, बाहर के लोगों को पार्टी में लेना, उनके केस बंद कर देना, और दूसरा सीबीआई और ईडीआई का उपयोग, जरूरत से ज्यादा उपयोग अपोजिशन के सामने, खुद के आदमी का कोई का केस नहीं, समझो आप, समझा आप? तो जब आप ये करते हो, पॉलिटिक्स खेलते हो, तो आपकी क्रेडिबिलिटी बंद हो जाएगी, जो आपको जो सुरक्षा कवच है वो नीचे आ जाता है, और फिर जो भी आपके सामने फेंका जाता है वो चिपक जाता है।
कम होती है।
आपको कवच वापस लाना पड़ेगा। जैसे आप कवच वापस लाते हो, इनका ये सब पॉलिटिक्स विफल हो जाएगा अपोजिशन का।
समझाया बड़े अच्छे से आपने वैसे सुरक्षा कवच नहीं, ये वो उदाहरण अच्छा है, एनालॉजी अच्छी है, राइट। नहीं तो वो वो कवच है इतना मजबूत, सब झेल लेगा।
सुरक्षा कवच है उनका। हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, हंड्रेड परसेंट। आप 2020 में देखिए ना, जब थाली बजाने का आह्वान किया माननीय प्रधानमंत्री जी ने, पूरे देश ने थाली बजाई, मुसलमानों ने बजाई।
भाई,
सर आप क्यों मेरे से ऐसी बातें निकलवा रहे हैं, मेरे को सब गालियां देने लग जाएंगे सुनिए। अब इस बार तिरंगा अभियान पर लोगों ने नहीं लगाई डीपी बोलते हैं, हुआ ये मतलब उस लिहाज से उतनी
क्यों नहीं लगाई? नहीं नहीं क्यों नहीं
ये, ये,
उतनी तुलना
नहीं क्यों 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 नहीं
ये पूरा
में
लगाई?
पूरा जो पूरा जो आपका डिस्कशन है, ये क्रेडिबिलिटी वर्ड के इर्द गिर्द है।
अग्रीड सर, बिल्कुल अग्रीड।
नहीं, एक चीज उसमें और जोड़ दीजिए, वो होता है किसी भी लीडर का, जो नेशनल लीडर है या स्टेट का लीडर है उसका भी, वो पॉलिटिकल कैपिटल।
हम्म
narendra modi की सबसे बड़ी ताकत उनकी पॉलिटिकल कैपिटल थी। उन्होंने कहा गैस की सब्सिडी छोड़ दो, छोड़ दिया लोगों ने।
छोड़ दी लोगों ने।
उन्होंने कहा रेलवे की सब्सिडी छोड़ दो, छोड़ दिया लोगों ने। तो उन्होंने जो कहा लोगों ने किया।
और फिर उन्होंने देखा कि आप जो कह रहे हैं उसका उल्टा हो रहा है। आप मध्य प्रदेश में कह रहे हैं कि जो है अजीत पवार के खिलाफ इतना बड़ा भ्रष्टाचार का आरोप है, इतना बड़ा घोटाला किया, और दो दिन बाद महाराष्ट्र में जाके आप उनको अपने अपने साथ ले ले रहे हैं।
महाराष्ट्र में
तो फिर लोगों के मन में सवाल उठता है कि आप जो कह रहे हैं और जो कर रहे हैं उसमें कहीं तालमेल नहीं दिख रहा है। तो मेरा मानना है कि ये ये जो 240 आया है,
सर ये, सर अच्छा ऐसा भी क्यों, इस पर भी बात करें। क्या वादा करके आए थे जो नहीं किया था पूरा? तो राम मंदिर कर दिया, 370 कर दिया, जो भी जो भी कह के आए थे वो तो किया ना।
नहीं, पूरी सब याद है, एक ही दो दो सिर्फ
ए, एक मुद्दा
मैंने लिया अजीत, मैंने अजीत पवार का साथ लिया, मुझे इलेक्शन जीतना है, आपको क्या फर्क पड़ रहा है?
नहीं तो आप, आप नहीं
नहीं नहीं नहीं फिर
मैं मैं उनके समर्थक
नहीं आप ये मत
आप आप
के पूछ रहा हूं।
कहिए कि हम करप्शन के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति पर चलेंगे। ये दोनों बातें साथ नहीं चल सकती।
अच्छा, और नहीं, अच्छा नहीं नहीं नहीं, आपने कहा ईडी सीबीआई का मिसयूज, bjp का सपोर्टर अरविंद के, सर सुने तो, bjp का सपोर्टर अरविंद केजरीवाल जेल जाते हैं, खुश होता है या नाराज होता है?
जरूरत से ज्यादा उपयोग, जरूरत से ज्यादा उपयोग
बिल्कुल खुश होता है, लेकिन लेकिन अरविंद केजरीवाल और बाहर आ जाते हैं तो वो और नाराज होता है।
होता है ना, तो ये इशू कैसे है?
नहीं, फिर आपने तो केस बंद कर दिए ना, जो आ गए उनके, जो आपकी पार्टी में उनके केस बंद कर दिए आपने,
लॉजिकल कॉन्सिक्वेंस होना तक जाना चाहिए ना।
हम्म
आप समझे कि नहीं? आपकी जो ये जो प्लैंक है बिल्कुल बड़ी बुरी तरह से डेंट हो चुकी है।
हम्म
आपको मैं अभी भी मानता हूं, मैं मैं अगर होता यहाँ पे तो एक भी बाहर वाले पार्टी को लेता नहीं अंदर।
अच्छा चलो अब ठीक, ये तो ये आपने ये
ये इलेक्शन के बाद, ये रिजल्ट के बाद में जिसे चंपई सोरेन को लिया अभी इन्होंने, और कोई को भी लिया, दिल्ली में लिया,
ठीक, ये ये आपको कवच वाली बात याद आ गई मुझे, ये कवच अपना ऊपर रखो, मत करो ये काम, तो तुम झेल लेते सब कुछ। bjp क्या अभी भी डिफेंसिव है? 240 के शौक से निकली नहीं है बाहर।
ये बात तो सही है कि कार्यकर्ताओं ने ही जब मान लिया हो कि हाँ हम हार गए 240 लाने के बावजूद, तो आप समझ सकते हैं कि पार्टी में के भीतर क्या स्थिति होगी।
हम्म
लेकिन दूसरी चीज़,
उसका भी कारण ये है, उसका भी कारण यही है, जो डिसएंथ्यूज्ड हो गया है कार्यकर, उसका कारण भी ये दो ही कारण उसके हैं।
ठीक ठीक ठीक, हाँ।
लेकिन उसमें कई बार सौरभ क्या होता है कि पॉलिटिकल कंपल्सन के चलते आपको ऐसे डिसीजन लेने होते हैं। जैसे सर ने जो बताया चंपई सोरेन की उदाहरण उदाहरण ले लें। पिछली बार जमशेदपुर पूरे एरिया में, पूरे मंडल में bjp को एक भी सीट हासिल नहीं हुई थी। चंपई सोरेन की छवि अपेक्षाकृत जेएमएम के बाकी दूसरे नेताओं की तुलना में बेहतर है।
साफ है।
वहाँ पर उस बेल्ट में इनको एक आदिवासी वोट, आदिवासी चेहरा चाहिए था।
हम्म
दूसरी चीज़ की इस बार जो पांच लोकसभा सीटें थी झारखंड में आदिवासियों की, सारी की सारी bjp हारी है।
हार गए।
तो ऐसे कंडीशन में आपको वो पॉलिटिकल कंपल्सन के तहत ऐसे कदम उठाने पड़ते हैं जो कि आपको तुरंत से रिटर्न दें, वरना कदम ना उठाओ हार जाओ तो फिर विचारधारा लेके तो रह, रहते ही रहोगे ना।
हम्म
2014 से पहले तो विचारधारा थी इतने सालों
देखिए, ideological credibility is much greater than any other political benefit.
नहीं, लेकिन 2014 से पहले तो बहुत थी।
तो बट सर, इसका मतलब ये भी तो नहीं ना कि मैंने मैं अपने दरवाजे बंद करके रखूंगा, नहीं, नहीं
नहीं नहीं, ये ये देवेंद्र जो बात कह रहे नहीं नहीं
नहीं ऐसा नहीं है,
मैं किसी, किसी को आने नहीं दूंगा,
दे, देवेंद्र जो बात कह रहे हैं बिल्कुल ठीक है।
चंपई सोरेन का तो वैसे चंपई सोरेन खुद की इमेज भी अच्छी है उनकी, ऐसा नहीं है।
देखिए, आपको प्रैग्मेटिक पॉलिटिक्स करनी पड़ेगी, आप केवल आइडियोलॉजी से नहीं जी सकते, मतलब फिर आप सत्ता में आने की उम्मीद छोड़ दीजिए, तब आप जो है आइडियोलॉजी की केवल पॉलिटिक्स कर सकते हैं।
फिर भी बैठे रहिए।
लेकिन उसके साथ साथ आपकी करनी और कथनी ये दोनों साथ चलनी चाहिए। आपको राजनीतिक जरूरत के लिए किसी को साथ लेना, ये आपसे ज्यादा आपका मतदाता, आपका कार्यकर्ता समझता है।
हम्म
ये मजबूरी है, ये ये हमारी पॉलिसी नहीं है लेकिन मजबूरी है। लेकिन आप 10 साल हो गए सत्ता में, करप्शन के खिलाफ, जिनके खिलाफ जो आपने एक्शन लिया, कोई लॉजिकल कॉन्सिक्वेंस तक पहुंचा?
हम्म
किसी को सजा हो पाई क्या? पहले 5 साल लोगों ने कहा कि भाई अभी तो शुरू किया है, अभी समय लगता है, अदालत में लंबा समय लगता है, लेकिन कोई एक केस आप बताइए जिसमें सजा हुई हो। 10 साल का समय कम नहीं होता है। अगर आप कंसंट्रेट करते 5 केस पर, 10 केस पर और उनको सजा दिलाते, तो आपकी क्रेडिबिलिटी कई गुना इस मुद्दे पर बढ़ जाती।
अब मैं आपसे पूछूं क्यों नहीं हुई सजाएं? मतलब क्या आप ये कहना चाहेंगे कि भारतीय जनता पार्टी भी और पार्टियों की तरह सब कहते हैं कि भाई वो ऊपर ऊपर सबके हाथ मिले हुए हैं, तो इन्होंने भी हाथ मिला रखे हैं क्या?
नहीं, हाथ नहीं मिले हुए, हाथ नहीं, हाथ नहीं मिला रखे, लेकिन फंसाए रखो मुद्दे को। जैसे ही सजा हो जाएगी वो मुद्दा खत्म हो जाएगा,
ओके।
फिर आपको उस पर बोलने के लिए कुछ नहीं होगा।
हम्म
तो इसलिए जो है, जब तक अरविंद केजरीवाल जेल में है तब तक तो मुद्दा है, सजा हो गई तो फिर उनकी कोई बात ही नहीं करेगा।
एक बार थोड़ा सा समअप में, मतलब इस जितनी बात हुई है उसको, क्योंकि हम लोग ने जाति से शुरू की थी और हम लोग अब करप्शन के मुद्दे पर क्यों बात कर रहे हैं, मानना ये हमारे एक्सपर्ट्स का मानना यह है कि bjp अपने इश्यूज से अगर ना हिटे, अपनी ना हिले, आइडियोलॉजिकली जो लोग कमिटेड नहीं है उनको बहुत ज़्यादा पार्टी के अंदर ना ले, तो उसको ऐसे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने पड़ेंगे जाति जाति जनगणना जैसे, जो आज शायद दिखता है कि वो पॉलिटिकल कंपल्शन में करने जा रही है। एक बात हुई सर, उन्होंने जो शुरुआत में बात की थी मुझे बड़ी दिलचस्प लगी थी कि अगर जाति जनगणना हुई तो मुसलमानों में और ईसाइयों की भी जातियां गिनी जाएंगी। क्या मतलब है इसका?
नहीं नहीं, मतलब जो कहना चाहते हैं वो हम समझ रहे हैं, लेकिन उससे पहले आप आइए, जाति की गणना होगी तो उसका नतीजा क्या होगा? देवेंद्र ने जिसकी तरफ इशारा किया कि एक सोशल अनरेस्ट को आप जो है न्योता दे रहे हैं कि भाई फिर इसकी भी गिनती होगी कि यादव को कितना फायदा मिला रिजर्वेशन का, कुर्मी को कितना मिला, लोध को कितना मिला, और जो छोटी जातियां हैं, अति पिछड़ी जातियां हैं, उनको कितना मिला। तो उनके बीच में संघर्ष का, लड़ाई का आप एक रास्ता खोल रहे हैं,
अरे दलित में देख रहा हूँ ना, वाल्मीकि को कहाँ मिला, वाल्मीकि को कहाँ मिला है फायदा इतना?
और अनरेस्ट होगा ही होगा।
होगा ही होगा।
वो आप जो है,
तो ये बात Rahul Gandhi क्यों नहीं समझ रहे या congress क्यों नहीं समझ रही?
Rahul Gandhi चाहते यही हैं,
Rahul Gandhi तो पूरा देश के टुकड़े हो जाए भाई।
वो उनका एजेंडा यही है।
congress का जो अभी
ये ज्यादा हो गया, ये सर ज्यादा बात है कि Rahul Gandhi चाहते हैं देश के
नहीं, बिल्कुल ज्यादा
नहीं
टुकड़े हो जाएं।
नहीं हो गया,
नहीं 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 मेरी बात सुने ऐसा नहीं, जो अभी जो congress है, मैंने आपसे फिर से कह रहा हूं मैं, आज की congress कभी इतनी गिरफ्त, मतलब अपने एक सौ उनचालीस उनचालीस साल के इतिहास के अंदर congress कभी कट्टरवादी मुस्लिमों के गिरफ्त में इतनी नहीं थी जितनी आज है। ये आपको बहुत, मैं आप बहुत सीरियस आपको बात बता रहा हूं मैं, कि मैं रेडिकल इस्लामिक मूवमेंट्स की स्टडी भी करता हूं, समझे ना। तो Rahul Gandhi खुद ये चाहते हैं कि कुछ भी करके वो पावर में आ जाए, भले देश का कुछ भी हो। ये तो स्पष्ट दिख ही रहा है ना बिल्कुल, जिस तरीके से वो कह रहे हैं कि भाई ब्यूटी पेजेंट के अंदर कहाँ है रिजर्वेशन, क्या तरीका है? कोई ने रोका है भाई ब्यूटी पेजेंट में आने से? कोई ने कोई को रोका हुआ है क्या? सरकार ने ये कहा, क्या bjp ने ये कहा है कि भाई बीजे ब्यूटी पेजेंट तो आजकल एक तरीका हो गया है, आ, मैं उसका एक अलग वो करूंगा, लेकिन जो पिछड़ी जातियां उनको उनको ने, कोई ने रोका है उनको आने से? क्या उसे गवर्नमेंट का कोई हस्तक्षेप है या कोई पार्टी का हस्तक्षेप है?
हम्म
तो इस टाइप के मुद्दे उठाना मतलब ये तो डिविजिव की बात हो गई ना एकदम, समझो आप।
हम्म
इसका मतलब जो मैं कह रहा हूं, थोड़े आपको मेरे शब्द थोड़े कठोर लगे होंगे, लेकिन बिल्कुल सही है एकदम वो, कि देश का कुछ भी हो हमें पावर में आना है। ये तो बिल्कुल स्पष्ट दिख रहा है
और पावर में आने का यही रास्ता है।
हाँ, ये माना जा सकता है कि उनको ये रास्ता दिख रहा है,
हाँ, उनको समझ में आ रहा है कि अगर हम आ सकते हैं तो इसी रास्ते से, नहीं तो नहीं आ सकते।
कास्ट पॉलिटिक्स। हम्म
नीतीश कुमार जब अलग थे तो ये रास्ता उनको भी दिख रहा था। आप देखें, बिहार ने ही सबसे पहले इस आवाज़ को बहुत ज़्यादा प्रमुखता से उठाई थी।
हम्म, हाँ,
और उसके पीछे रणनीति यह है कि उनको ये समझाया गया, जो हमें जानकारी मिली कि अपोजिशन वाले लोगों को उनके जो पॉलिटिकल मैनेजर्स थे, पोल मैनेजर्स, एक्सपर्ट्स उस उस टाइम पे, उन्होंने ये बताया कि bjp को हराने के लिए सबसे ज़रूरी है कि bjp के राष्ट्रवाद को ख़त्म किया जाए, और वो राष्ट्रवाद तभी कमज़ोर पड़ेगा जब आप जाति की आग को उठाएं।
उस, उस टाइम पे।
हिंदुत्व और राष्ट्रवाद दोनों को जोड़ दें, यहाँ तो आमतौर पर मिक्स ही रहता है।
हम्म, हाँ,
तो अगर इस हिंदुत्व के एकता को अगर आपको तोड़ना है, इस नैरेटिव को तोड़ना है कि हिंदू एकजुट होकर वोट कर दे रहा है प्रधानमंत्री narendra modi के पक्ष में, इसलिए बार बार जीत रहे हैं, तो उसका एक उपाय है कि कास्ट को आगे बढ़ाइए। कास्ट जब जब मजबूत हुआ है हिंदू तो पीछे जाता है।
हम्म
याद होगा ना आपको यूपी में जो नारा लगा था, मिले मुलायम काशीराम, हवा में उड़ गए जय श्री राम।
हाँ बिल्कुल
तो उस बैकग्राउंड के आधार पर इन लोगों ने इस काम को आगे किया। आपको ध्यान हो तो दिल्ली में आकर नीतीश कुमार पूरा डेलीगेशन लेके आए थे, हालांकि तब तो bjp साथ भी थी, उसके बावजूद यहाँ सरकार की तरफ से कुछ नहीं किया गया। बाद में गृहमंत्री से जाकर इन लोगों ने मुलाकात की, केंद्र सरकार की तरफ से कुछ नहीं किया गया, क्योंकि केंद्र सरकार भली भांति जानती थी कि इस नैरेटिव में नहीं फंसना हमें।
समझ, चल मान ली मैंने आपकी बात। मैं ये भी मानने के लिए मान लिया कि bjp शायद अभी भी इतना जल्दी इस पर हामी भरे, तो ये बात खुलकर bjp कहती क्यों नहीं कि भैया ये देश के हित में नहीं है, हम नहीं कराएंगे? जो बात आपने कहा कि भाई जो तुम हो असलियत में जो तुम हो वही रहो, तो अगर आप ये मानते हैं दिल में कि ये इससे इससे देश टूट जाएगा, तो बोलिए कि इससे देश टूटेगा।
हाँ, आज आज आप ये कहने की स्थिति भी नहीं है, इसलिए नहीं कह रहे हैं।
जैसे आप बोलना शुरू करेंगे ना तो आप बोलने के साथ उस मुद्दे को और बड़ा कर रहे हैं।
हाँ, आप 400 लेकर आए होते तो ये बोल सकते थे,
जैसे आप बोलेंगे डिस्कशन फिर शुरू, वो चाह ही रहे भाई।
ये सिर्फ क्रेडिबिलिटी के इर्द गिर्द है पूरा ये। अगर 300 प्लस होती bjp की खुद की या तो टू,
नहीं, मोदी जी अगर मोदी बोलेंगे कि मैं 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 मैंने देश को विजन दिखाया है दो तक विकसित राष्ट्र बनाने का, और तुम कह रहे हो कि अभी मैं जातियों की गिनती करूं, मैं दोबारा देश को नब्बे के दशक में नहीं लेकर के जाऊंगा, मैं दोबारा सड़कों पर आग नहीं लगाऊंगा, नहीं मानेंगे लोग।
ये तो दो, दो, 2024 का चुनाव बताता है कि <laughs> नहीं मानेंगे लोग।
जात, जाति के बाद कितने लोग समझते हैं? लोगों ने कह दिया ना, Rahul Gandhi या congress पार्टी ने अभियान किया आरक्षण खत्म कर देगी bjp. दो हज़ार, आपको 2015 का बिहार विधानसभा भी याद होगा,
हाँ, मान लिया लोगों ने। कोई ऐसा काम 10 साल में किया हो narendra modi ने, भाजपा की सरकार ने, जो आरक्षण के विरोध में, आरक्षण को मजबूत करने के लिए किया है काम, फिर भी मान लिया लोगों ने।
नहीं नहीं, जो सामाजिक न्याय को लेके जो लॉज जो लाई है ये सरकार, मोदी सरकार, वैसे तो congress कभी नहीं लाई।
हम्म
एनसीबी को कॉन्स्टिट्यूशनल
ये गांव के अंदर जैसे दलित को घोड़े पे नहीं बैठने देते थे, शादी के अंदर उतार देते थे, उसका भी लॉ है, उसका अगेंस्ट में लॉ लेके आई है सरकार।
हम्म
मैंने जो मेरी सेकंड किताब लिखी है उसमें है ये।
बाबा साहब अंबेडकर के लिए जितना कुछ किया गया।
नहीं नहीं, अगर फिर अगर जनता मानने ही सुनने ही नहीं वाली कुछ जाति की बात के आगे, तो फिर किस बात का दोष दे?
नहीं नहीं आप नहीं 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 आप चिल्लाते, आप ऐसा है कि ये इसके लिए आपको एक सामाजिक चेतना पैदा करनी होती है।
फिर आप राष्ट्र, फिर आप क्या कर लेंगे? आप राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद चलाते रहिए।
ये ऐसा नहीं कि आपने एक भाषण दे दिया और सब बदल जाएगा, जमीन पर जाना पड़ेगा, समझा। इस 2024 में तो आप समझ ही नहीं पाए, जब तक समझे तब तक चुनाव निकल गया कि ये मुद्दा चल गया है नीचे।
सब में अच्छा तरीका उसका ये है कि आप क्रेडिबिलिटी अपनी रिस्टोर करिए, जो मैंने रास्ता बताया, वो फिर आप देखिए इसका आपको रिजल्ट जरूर मिलेगा।
हम्म नहीं, अब ये जो सर ने जो बात अभी कही कि इसके लिए समाज में चेतना, 1925 से चेतना पैदा नहीं कर रही आरएसएस, जो मैंने पहले कहा जाति को लेकर के, जातिगत समरसता को लेकर के, तो अब वो क्या हुआ?
करिए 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 करिए।
वो सारा वो सारा का सारा काम जो है एक इलेक्शन में क्या जीरो हो गया?
नहीं नहीं, जीरो नहीं हुआ है, पर मैंने आपको कहा कि क्रेडिबिलिटी से लेना देना है इसका।
जीरो।
bjp की क्रेडिबिलिटी कम हुई है, इसके लिए विभाजनकारी ताकतों की हिम्मत बढ़ी है। और क्रेडिबिलिटी इनकी रिस्टोर होती है, ये रिस्टोर करने की परिस्थिति में है आज भी।
हम्म
तौर तरीके अपने बदलते हैं, रिस्टोर करते हैं, जरूर फिर से ये परिस्थिति हो सकती है जो पहले थी bjp के फेवर में।
अभी हाथ से हाथ से पूरी तरह डोर छूटी नहीं है अभी, अभी चाहे तो लगाम कस सकते हैं दोबारा।
बिल्कुल कर सकते हैं। दूसरा, एक ह्यूमिलिटी का भाव देना पड़ेगा, ह्यूमिलिटी का ही भाव देना पड़ेगा।
ह्यूमिलिटी, ओके,
इसके अंदर ये जो दो, दो चीजें मैंने बताई उसको वो ह्यूमिलिटी से भी रिलेटेड है।
तो bjp क्या अहंकारी हो गई?
लोग उसको अहंकारी रूप में देखते थे। तो सब में ज्यादा, सब में ज्यादा लोगों के बीच में जाने वाले नेता तो narendra modi है,
हम्म
लेकिन वो जो दो स्टेप्स थे, ये जो दो स्टेप इन्होंने लिए, वो एक अहंकार के रूप में लोगों ने देखा ना उसको।
तो तुलसीदास जी ने कहा है, प्रभुता पाए काय मद नहीं, कि आप सत्ता या, या शीर्ष पर जब पहुंचते हैं, अधिकार मिलता है, तो मद यानी अहंकार आ ही जाता है।
और जनता जो है डेमोक्रेसी में सब कुछ बर्दाश्त कर सकती है, अपने नेता का अहंकार बर्दाश्त नहीं करती।
तो आप भी कह रहे हैं bjp अहंकारी हो गई थी।
नहीं, ये रिजल्ट कह रहा, हम नहीं कह रहे हैं।
नहीं, इन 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 ये दो चीजें जो हैं, एजेंसीज का उपयोग जरूरत से ज़्यादा सिर्फ विरोध पक्ष के सामने,
240 की संख्या बता रही है।
हम्म
और दूसरा बाहर के लोगों को लेना, उनके केस बंद कर देना, इससे bjp अहंकारी पार्टी ऐसी इमेज खड़ी हुई, इसमें कोई शंका नहीं है। तो दिखता ही है सीट जो आई है उसके अंदर।
और उसके लिए कुछ अब वो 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 आ, आ, पहचाना हो पार्टी ने, ऐसा लगता है आपको?
देखो bjp को bjp को ये कहने की आवश्यकता थी कि देखिए हम लोग तीसरी बार पावर में आए हैं, तीसरी बार माननीय प्रधानमंत्री फिर से प्राइम मिनिस्टर बने हैं नरेंद्र जी, लेकिन हमारी सीट हमारी अपेक्षा से कम आई है, इसकी हम समीक्षा करेंगे और योग्य कदम उठाएंगे, इतना लाजमी बनता था।
ये तो नहीं कहा bjp ने।
मैंने कहा तो इससे मेरा कहना देना, मैं जो ह्यूमिलिटी ह्यूमिलिटी की बात जो कर रहा हूं उसको इससे लेना देना जो मैंने कहा।
bjp ने तो ये काम तीसरी बार सत्ता में आ गए, पसंद करती जनता अगर वो ये बात कहते हैं
बहुत पसंद करती, इसका अंदाजा नहीं है आपको। इंदिरा गांधी का ही आप करियर आप देख लेते तो भी आपको मालूम पड़ जाता इंदिरा गांधी ने कितनी जातियां की इमरजेंसी के टाइम पे, है ना, बाद में माफी मांगी देश की,
और माफ कर दिया देश ने।
माफ कर दिया नहीं, तीन ही साल में आ गई पावर में।
अब ये बात तो फिर देवेंद्र जी पहुंचा पाएंगे।
<laughs> मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ सौरभ, इसलिए मैं नहीं पहुँचा सकता <laughs> कि कोई अहंकार है। और वाकई तीसरी बार अगर आप जीत के आ रहे हैं सौरभ, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है।
नहीं नहीं, अहंकार ऐसे नहीं है जैसे मैं कह रहा हूं, मैं नहीं मानता हूं अहंकार, लेकिन लोगों ने उसको उस रूप में देखा,
हम्म हम्म
समझे आप, लोगों ने उस रूप में देखा उसको, इसके लिए सीटें कम हुई ना, समझो आप।
भाई राजनीति में परसेप्शन ज़्यादा मैटर करता है रियलिटी से।
ऐसे तो सब में सब में अप्रोचेबल आदमी।
मुझे सिर्फ कास्ट समझ में आया।
मेरी बात सुनिए, मैंने ग्रीवेंस की एक स्टोरी की थी माननीय प्रधानमंत्री जी की, आज से सात आठ सात एक साल पहले। ग्रीवेंस सेल का सब में अच्छा जो परफॉर्मेंस है वो इस प्राइम मिनिस्टर का है, जो पीओ में जो ग्रीवेंस सेल है।
ग्रीवियंस चलो, अपनी शिकायतें बताइए, हम उस पर कार्रवाई करेंगे।
हाँ हाँ जी, हाँ जी, सब में अच्छा परफॉर्मेंस है श्री narendra modi का है उसमें।
हम्म
तो सही रूप में ऐसा नहीं है, समझो आप, वरना ऐसा ही अहंकार होता तो फिर वो लोगों को इन दो दो, दो चीजों के वजह से लगा।
हम्म लोगों को लगा कि इस, इस पार्टी में अहंकार आ गया। ठीक है, आप ऐसा नहीं मानते लेकिन।
इसको ऐसे भी समझिए ना सौरभ, अगर ये फैक्ट होता, यूपी के लोगों को लगा, मध्य प्रदेश के लोगों को लगे, नहीं लगा, अहंकार होता तो दोनों जगह लगता, गुजरात के लोगों को नहीं लगा, उड़ीसा के लोगों को नहीं लगा।
हम्म सही बात है। गुजरात को नहीं लगा, गुजरात के लोगों को नहीं लगा।
सीटें सिर्फ कम हुई हैं वो जो कास्ट नैरेटिव रिजर्वेशन खत्म करने वाली बात जो चलाई गई उसकी वजह से, और वो ग्राउंड पे था।
जब बनारस में था तो बाकी जगह तो बात ही छोड़ दीजिए।
नहीं, असर तो सब जगह हुआ, कहीं ज्यादा कहीं कम।
तो क्रेडिबिलिटी का तो मुद्दा है ही।
आप गुजरात देखिए चाहे मध्य प्रदेश देखिए, विक्ट्री मार्जिन में फर्क देखिए।
नहीं, लेकिन वो कास्ट नैरेटिव अगर अहंकार वजह हो सर तो, तो धज्जियाँ उड़ा दी ना,
नहीं नहीं, केवल कास्ट नैरेटिव नहीं है।
मेरी बात सुनिए, ये ये दो
अदरवाइज तो धज्जियाँ उड़ जाती।
अ, अ,
जो दो कारण बताए, मैं स्पष्ट मानता हूँ एज ए पॉलिटिकल एनालिस्ट जो 30-40 साल से ही काम कर रहा हूँ, समझे ना, जिसने हमें पहले, मैंने पहली बार मैंने कहा था कि शायद नरेंद्र मोदी भारत के प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, समझे आप। तो मैं एक थोड़ी एक माहिर माहिरत रखता हूँ इस चीज़ के अंदर।
नहीं नहीं बिल्कुल है सर, बिल्कुल है। हाँ।
तो मेरा स्पष्ट मानना है कि आपकी क्रेडिबिलिटी को असर हुआ, कुछ कारण अलग होंगे वहाँ पे, एमपी में ज़्यादा सीट आने के, लोकल कारण भी हो सकते हैं, समझे ना आप।
हम्म
लेकिन आपकी जो जो मेन क्रेडिबिलिटी थी उसको डेंट लगा।
ठीक है। अब सर जरा मेरे मुद्दे का समाधान कर दीजिए। मुसलमानों की जाति गिन के क्या मिलने वाला bjp को अगर ऐसा होता है तो? असम वाले तो करा ही रहे हैं।
नहीं, मुझे तो ये बात सम, देखिए, इस्लाम और क्रिश्चियनिटी धर्म परिवर्तन कराने का सबसे बड़ा आधार यही बनाते हैं कि हमारे यहाँ जातिवाद नहीं है।
ठीक है।
तो आप तो अपनी जो बेसिक पॉस्टुलेट है उसी को रिवर्स कर रहे हैं।
हम्म
आप कह रहे हैं कि हमारे यहाँ भी जातिवाद है।
वो जब जाति बताओगे तो फिर उसमें भी अगड़ा पिछड़ा बताओगे ना,
हाँ बिल्कुल बताओगे,
है ही पिछड़ा उसमें,
और फिर और, और फिर और फिर मुसलमानों को आरक्षण क्यों ना मिले, फिर इसका क्या जवाब देंगे?
कोई जवाब नहीं होगा।
मुसलमानों को आरक्षण मिल ही रहा है ना ओबीसी वाले कोटा में
ओबीसी कोटा में मिल रहा है।
मिल
मिल ही रहा है, अभी भी मिल
नहीं
रहा है, मिल
रहा है।
नहीं, जो डिमांड है, जो नहीं नहीं नहीं
यूनिफॉर्म नहीं है ना सर, लेकिन लेकिन जब आप इस चीज को यूनिफॉर्मली कर दोगे।
नहीं नहीं, पिछड़ा वर्ग में तो अभी रिजर्वेशन मिल ही रहा है, एससी एसटी में नहीं मिलता है, क्योंकि वो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है एससी एसटी का।
हम्म
और ये जो रंगनाथ मिश्रा कमीशन बनाया गया था इसी को खत्म करने के लिए, उसने रिकमेंड किया था कि 10% जो है मुसलमानों को आरक्षण मिलना चाहिए और रिजर्वेशन को रिलीजन न्यूट्रल बना देना चाहिए।
हम्म हम्म
तो ये congress का एजेंडा है, असली एजेंडा ये है। उसको मालूम है कि ये 18-20% को पूरा अपने ग्रिप में रखो, पूरी अपने तरह अपने साथ रखो। हिंदू को जाति में बांटना बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है, तो उसका एक सेक्शन आएगा ही, हमारे लिए जीतने में कोई दिक्कत नहीं होगी।
हम्म। अब वो हो गया इस बार, मतलब एक एक हद तक हुआ वो मुस्लिम वोट आपको एक मुश्त मिला ही।
और हाँ हाँ, कम से कम कर्नाटक और तेलंगाना में तो पूरी तरह हुआ।
हम्म अब सर देखते हैं जाति जनगणना की ये का ये लड्डू जो है
कौन खाता है?
कौन खाता है?
<laughs>
आ, ये, और ये मतलब इस पर कहावत क्या है कि ना उगला जाए ना निगला जाए।
हाँ।
अब ऐसी ऐसी परिस्थिति दिखाई दे रही है भारतीय जनता पार्टी की, लेकिन एक स्टैंड तो लेना पड़ेगा। और हमने बड़ी चर्चा की कि आरएसएस के बयान के क्या मतलब निकाले जाए, आने वाले दिनों में आपको वो भी समझ में आ जाएगा। लेकिन आज बातें बड़ी खुलकर की हुई हैं। आज हमारे प्रोग्राम का जो थीम है, जो हमारा सर विचारधारा है ना हमारी, खुलकर बात करो, वो आज बहुत अच्छे से हुआ। बहुत शुक्रिया उदय मरकुर साहब स्टूडियो आने के लिए, बहुत धन्यवाद आपका। प्रदीप जी बहुत शुक्रिया आपका, देवेंद्र बहुत शुक्रिया आपका भी।